हेलो दोस्तों, मैं आपका दोस्त रविंदर आपका स्वागत करता हूँ। आप जानते ही होंगे मेरे बारे में अगर आप एंजल नंबर से रिलेटेड वीडियोस देखते हैं। वीडियो की क्वालिटी पर मत जाइएगा, क्योंकि देखो मैं आपसे फ्रेंडली तरीके से बात करता हूँ, डिस्कशन के मूड में बात करता हूँ। ऐसा नहीं है कि मैं आपको कुछ सिखा रहा हूँ और आप सीख रहे हैं, वैसा कुछ नहीं है। सिर्फ डिस्कशन के मूड से जो चीज़ें मेरे साथ अनुभव हो रही हैं वो मैं आपको बता रहा हूँ, और आप भी अपने अनुभव कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए कि क्या-क्या आप चीज़ों को फील करते हैं। आज हम meditation के बारे में बात करते हैं कि meditation में एक्चुअली नॉर्मली व्यक्ति को क्या-क्या चीज़ें फील हो सकती है, और जो फील मैंने की है, मैंने एक हिसाब से इमेजिनेशन meditation किया था, क्योंकि स्टार्टिंग में अ, मन को संभाल पाना बड़ा मुश्किल होता है। संसार की दुनिया में मन ऐसे ही भटकता रहता है। जब हम बैठते हैं तो ऐसे ही ख्वाब चलते रहते हैं। जो लोग लव स्टोरी में हैं उन्हें अपने पार्टनर याद आएंगे, जो लोग जिम्मेदार हैं उन्हें अपने कारोबार याद आएंगे, कल उसने क्या कह दिया था, कल उससे क्या कहना है। ये सारी चीज़ें जब हम बैठते हैं तो चलती रहती हैं, आती हैं जाती है, आती है जाती है। लेकिन ऐसी स्थिति में इंसान सोचता है कौन बैठे, दस पाँच मिनट बैठता है फिर वो उठ जाता है, मन ही नहीं लगता है। लेकिन अगर वो अपने आप को स्थिर कर ले और बैठ जाए तो एक समय ऐसा आता है कि धीरे धीरे विचार शांत होने लगते हैं। विचार को शांत करें, कैसे करें, वो बहुत सारी छोटी छोटी चीज़ें कर सकते हैं। उनमें इसमें एक छोटी सी चीज़ बताता हूँ। आप अपने सांसों पर ध्यान दें, बहुत धीरे धीरे धीमे धीमे सांसों को छोड़ें और धीमे धीमे ही सांस को लें, एंटर करें। इस तरीके से आपका मन थोड़ा सा शांत रहेगा, विचार भी कम आएंगे जब आप सांसों की ओर ध्यान देंगे। जब meditation करते हैं तो मुझे जो फील चीज़ें हुई हैं meditation में वो मैं आपको बता रहा हूँ। फ़िलहाल में तो मैं अभी पूरी तरह से बताऊँ सामाजिक जीवन को जी रहा हूँ। meditation मैंने अच्छे से पहले किया है, लेकिन हाँ इतना मालूम है कि meditation की अपनी एक अलग ही पावर होती है। meditation वाला व्यक्ति यूनिक हो जाता है, उसके पास दुनिया से हटकर बहुत सारी चीज़ें होती हैं। और अगर मैं सच कहूँ और मेरी बातों पर अगर आप यकीन माने तो meditation वाले बंदे के पास कुछ ऐसी पावर्स आ जाती हैं कि वो यूनिवर्स की कई पावर को अपने तरीके से चला सकता है। दैट्स, ये मतलब ऐसे ही हवा में नहीं बोल रहा हूँ, ये बिल्कुल सच है। मुझे नहीं मालूम कि ऐसी कौन सी पावर उससे कनेक्टेड हो जाती है, वो अपने हिसाब से चला सकता है कुछ चीज़ों को। जैसे कि वो सामने वाले बंदे को अपने हिसाब से हैंडल कर सकता है, अपने विचारों से दूसरे को प्रभावित कर सकता है, और भी वगैरह वगैरह। और अगर आदमी सच बोलता हो, meditation के साथ साथ अगर सच बोलता हो तो उसका एक चक्र होता है, गले का चक्र, वो जागृत हो जाता है, जिससे उसकी कही हुई बातें भी सच होने लगती हैं। meditation के साथ साथ अगर वो सच्चा इंसान है तो ब्रह्मांड में वो जो बातों को बोल देता है कि ऐसा हो जाए या हो जाएगा, तो वैसा होने लगता है। अगर आप मेरी बातों से रिलेट कर रहे हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए, क्योंकि मैं, मेरे साथ तो ऐसा हुआ है। अब तो मैं थोड़ा सा सामाजिक हो गया हूँ, तो समाज की ज़िंदगी की ओर ध्यान दे रहा हूँ। देखो, फिर आपको मेरी बात थोड़ी सी बुरी लग सकती है, इस दुनिया में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है पैसा, और मेरी फाइनेंशियल कंडीशन उतनी बेहतर नहीं है जितनी होनी चाहिए, जिसकी वजह से मुझे पैसे कमाने पर ध्यान देना पड़ेगा, क्योंकि मैं, मेरी ज़िम्मेदारी है, ज़िम्मेदार आदमी हूँ। लेकिन हाँ, हम सबकी एक आखिरी मंजिल यही है कि हम meditation के माध्यम से, spiritual दुनिया के माध्यम से भगवान तक पहुँच जाएं। हम्म, तो meditation में जो feel होता है, फिर मैं टॉपिक भूल गया, meditation में जो feel होता है वो चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ। स्टार्टिंग में मन भटकता है, फिर धीरे धीरे शांत होता है, फिर हम इमेजिनेशन में जाते हैं। इमेजिनेशन में हम जैसी दुनिया क्रिएट करते हैं वैसी दुनिया क्रिएट होने लगती है। मैं ज़्यादातर प्राकृतिक चीज़ों को क्रिएट करता हूँ, जैसे कि बहुत बड़े पहाड़ है, नदी बह रही है, शांत माहौल है, वहाँ मैं बैठा हूँ, meditation कर रहा हूँ, ऐसा फील। और ऐसा लगता है मैं हवा में उड़ रहा हूँ, मेरा शरीर बहुत हल्का महसूस होता है। और उसके बाद मैं धीरे धीरे आकाश में उड़ता हूँ। आकाश में उड़ते हुए फिर मैं एक ऐसी दुनिया में पहुँच जाता हूँ, वहाँ से जहाँ से इमेजिनेशन किया था, ऐसी दुनिया में पहुँच जाता हूँ जहाँ सारी चीज़ें रियल होने लगती हैं, मूवी की तरह चलने लगता है, फिल्म की तरह, जिसमें मैं खुद कुछ नहीं बदल सकता। मैं सोचूं कि मैं इमेजिनेशन करने के बाद फिर एक नई इमेजिनेशन करके नई चीज़ें लाऊं, कुछ नहीं होता है, ऑटोमेटिक फ़िल्म की तरह चलता है। और कुछ ना कुछ, मुझे नहीं मालूम कि वो सीन हकीकत का कहीं का होता है या कौन सी दुनिया होती है वो, लेकिन उसमें इतना आनंद आता है, इतना अच्छा लगता है कि दुनिया को कोई आनंद उससे बेहतर नहीं हो सकता। बहुत अच्छा feel होता है, बहुत रिलैक्स मिलता है। और उस दुनिया में मैं क्या ही बताऊं, एक्सप्लेन जुबान से कर ही नहीं सकता, बहुत सारी चीज़ें feel होती हैं। मैं आपको धीरे धीरे सारी चीज़ें एक्सप्लेन करूंगा, वीडियो लंबा हो जाएगा, आप देखेंगे नहीं। आज मैं वीडियो को यहीं क्लोज करता हूँ। अपने विचार आप कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइएगा।